इस वीडियो के अंदर आप एक steam condenser का टाइप होता है Jet condenser, उसके बारे में आप देखने जा रहे हैं। थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड में बता दूं, जो steam condenser होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक तो होते हैं surface condenser, दूसरे होते हैं Jet condenser. Surface condenser वो होते हैं जिनमें स्टीम और आपका जो कूलिंग फ्लूइड होता है, है ना, कूलिंग लिक्विड होता है, जनरली वाटर होता है, उसकी मिक्सिंग नहीं होती है। जबकि Jet condenser में क्या होता है, डायरेक्ट मिक्सिंग होती है स्टीम और वाटर की। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सिर्फ Jet condenser के बारे में ही डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आप देखिए इसमें इसके कुछ टाइप्स होते हैं Jet condenser में भी। तो अभी फॉर the timing आपको ये समझ में आ गया हो surface condenser क्या होते हैं, Jet condenser क्या होते हैं। जिनमें मिक्सिंग होती है वो Jet condenser होते हैं, जिनमें मिक्सिंग नहीं होती है, हीट ट्रांसफर बिना मिक्सिंग के हीट ट्रांसफर होता है, उसको हम surface condenser बोलते हैं। ओके, तो आप यहाँ पे देखेंगे Jet condenser के दो टाइप हैं, एक तो लो लेवल Jet condenser, एक high level jet condenser. Low level jet condenser में आपके दो टाइप हैं, आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं। एक आपका होता है काउंटर फ्लो हीट एक्सचेंजर और एक आपका पैरेलल फ्लो हीट एक्सचेंजर होता है। और हाई लेवल को हम बैरोमेट्रिक भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं, जैसे ही लेक्चर प्रोसीड होगा तो आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम काउंटर फ्लो का देखते हैं। यहाँ पे ये काउंटर फ्लो की शेल देख सकते हैं आप, ये शेल है, इसी शेल के अंदर आपका पूरा मिक्सिंग वगैरह सारी चीज़ें होती हैं। ये मेटलिक का रहता है आपका और इसमें इंसुलेशन प्रोवाइड किया जाता है। ये सेल में नीचे वाला हिस्सा होता है, यहाँ पे आपका जो कंडेंसेट होता है, बेसिकली क्या हुआ, स्टीम है और वाटर है, दोनों की मिक्सिंग हुई। मिक्सिंग होने के बाद जो आपका कंडेंसेट बनता है, कंडेंसेट का मतलब है जो मिक्सिंग होने के बाद स्टीम कंडेंस होके बना वो कंडेंसेट है आपका, है ना। स्टीम वाटर मिक्स होके जो कंडेंसेट बना वो यहाँ कलेक्ट हो गया और ये कंडेंसेट आपका इस टैंक में आप जाता है। यहाँ पे आप ये टैंक देख सकते हैं, इस टैंक में जाता है और इस टैंक में जाने के लिए ये कंडेंसेट यहाँ पे एक ट्यूब लगी हुई है, इस ट्यूब से इस टैंक में कंडेंसेट कलेक्ट होता जाता है। और यहाँ से जो कंडेंसेट होता है, कंडेंसेट, ये कंडेंसेट आपका एक पार्ट इसका कहाँ चला जाता है, ये यहाँ पे आपका पंप लगा हुआ है और इस पंप से बॉयलर के अंदर चला जाता है, है ना? ठीक है। दूसरा जो कंडेंसेट का पार्ट होता है वो कंडेंसेट का पार्ट कहाँ जाता है, कूलिंग पॉन्ड के अंदर जाता है। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे ये कूलिंग पॉन्ड के अंदर जा रहा है और कूलिंग पॉन्ड से जो कंडेंसेट है वो फिर कहाँ जाता है, ऊपर इस तरह से ये जा रहा है। अब आप सोच रहे होंगे ये ऊपर ऑटोमेटिक कैसे जा रहा है बिना पंप के, तो बेसिकली आप समझिए यहाँ पर जो प्रेशर है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम प्रेशर है, जबकि यहाँ पे जो प्रेशर है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। तो ऑब्वियसली यहाँ हायर प्रेशर है या लोअर प्रेशर है। तो जो साइफन, थर्मोसाइफन एक्शन है उसके थ्रू ये जो लिक्विड है यहाँ पे, जो कंडेंसेट है, वो कंडेंसेट यहाँ से इधर जाएगा। कंडेंसेट बोल सकते हैं या ये कोल्ड वाटर बोल सकते हैं, जिसकी मिक्सिंग होगी आपका स्टीम के साथ, है ना। और इस कूलिंग पॉइंट में आपको लगातार कुछ 1.5% कंपनसेट वाटर भी मिलाना पड़ता है, क्योंकि कुछ वाटर क्या होता है यहाँ से इवोपरेट हो जाता है जब स्टीम और वाटर की मिक्सिंग होती है तब। ठीक है, तो आपको इस चीज़ समझ में आई होगी। तो थर्मोसाइफन एक्शन से ये ऊपर जा रहा है और यहाँ पे फिर आपने इस तरह का नोजल प्रोवाइड कर रखा है। ये नोजल बेसिकली क्या है, इसको ड्रॉपलेट के फॉर्म में नीचे डालेंगे। फिर नीचे आपने परफोरेट प्लेट या बेफल प्लेट लगा रखे हैं जो कि इस वाटर को ड्रॉपलेट की फॉर्म में चेंज कर देता है और यहाँ से ये स्टीम आप सप्लाई कर रहे हैं। तो स्टीम थोड़ा सा ऊपर की तरफ जाती है, वाटर ऊपर से नीचे की तरफ आता है। तो आप देख सकते हैं वाटर का डायरेक्शन कहाँ है, ऊपर से नीचे की तरफ, जबकि स्टीम का डायरेक्शन आप देखो स्टीम कहाँ से नीचे से ऊपर की तरफ जा रही है। तो एक तरह से इसमें काउंटर फ्लो हो रहा है, इसलिए हम इसको काउंटर फ्लो हीट एक्सचेंजर बोल सकते हैं या काउंटर फ्लो Jet condenser बोलते हैं। Jet condenser बेसिकली एक हीट एक्सचेंजर का सबसेट है। तो यहाँ पे इस तरह से बेफल प्लेट प्रोवाइड की गई जिससे आपका जो वाटर है वो किसकी ड्रॉपलेट की फॉर्म में चेंज हो जाए, क्योंकि जितना ड्रॉपलेट की फॉर्म में चेंज होगा उतना ज़्यादा एरिया मिलेगा, एरिया ज़्यादा मिलेगा तो आपका हीट का ट्रांसफ़र भी ज़्यादा होगा। ठीक है, तो आपको ये समझ में आ गया। फिर उसके बाद ये मिक्सिंग होने के बाद यहाँ पे हीट ट्रांसफ़र होने के बाद ये कंडेंसेट यहाँ पे कलेक्ट हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे एक और चीज़ देख सकते हैं, ये एयर एक्सट्रैक्शन के लिए बेसिकली एयर कहाँ से आ सकती है। एक तो एयर क्या होती है, जो वाटर होता है वाटर के साथ डिसॉल्व होकर एयर आ सकती है। दूसरा इसमें जो कंपोनेंट्स होंगे, जैसे कहीं पे यदि जॉइंट होगा, ठीक है, वॉल्व लगे होंगे, तो उन वॉल्व के थ्रू एयर इसमें इन्फिल्ट्रेट होके आ सकती है। इसलिए आ सकती है क्योंकि बाहर प्रेशर ज़्यादा है और अंदर प्रेशर कम है। ठीक है, तो उस एयर को कंटिन्यूसली रिमूव करने के लिए यहाँ पे एयर एक्सट्रैक्शन का पंप लगा रहता है। अच्छा, एयर रिमूव नहीं करेंगे तो होगा क्या, तो इसका जो वैक्यूम है वो लॉस हो जाएगा, है ना। इसका वैक्यूम धीरे धीरे क्या होता जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ प्रेशर एयर कंटिन्यूसली आ रही है और वैक्यूम लॉस होगा तो उसकी वजह से क्या होगा, कंडेंसर की इफिशियंसी कम हो जाएगी और कंडेंसर की इफिशियंसी कम होने से आपका जो ओवरऑल इफिशियंसी है वो भी कम हो जाएगी। एक वैक्यूम इफिशियंसी होती है जो कि हम आगे देखेंगे, वो वैक्यूम इफिशियंसी भी कंडेंसर की कम हो जाएगी। कंडेंसर का जो परफॉर्मेंस है वो मेजर करते हैं in terms of vacuum efficiency, तो वैक्यूम इफिशियंसी आपकी कम हो जाती है। ओके, तो आपको ये समझ में आ गया होगा। ये काउंटर फ्लो, इसी तरह का सेम सेटअप रहता है पैरेलल फ्लो में। मैं आपको पैरेलल फ्लो का भी दिखाता हूँ। ये देखिए, ये इसी तरह का पैरेलल, जो डिफरेंट होगा वही मैं आपको बताऊंगा। ये टैंक सेम सारी चीज़ें मैं आपको इसमें बताऊंगा डिफरेंट क्या है। सिर्फ ये डिफरेंस है यहाँ पे कि यहाँ पे जो स्टीम है ये ऊपर से आ रही है और वाटर भी यहाँ से आ रहा है और उसकी मिक्सिंग हो रही है। फिर ये परफोरेटेड प्लेट्स या बेफल प्लेट लगी होती हैं जो कि वाटर की ड्रॉपलेट को, वाटर और स्टीम का जो मिक्स है, मिक्सिंग है, उस मिक्सिंग को वाटर की ड्रॉपलेट की फॉर्म में चेंज कर देता है। ठीक है, यहाँ पे एयर एक्सट्रैक्शन यहाँ पे हो रहा है। बेसिकली पिछले वाले में क्या था, यहाँ से आप स्टीम इनलेट आ रहा था और यहाँ से वाटर का इनलेट हो रहा था और यहाँ पे एयर एक्सट्रैक्शन लगा हुआ था। यहाँ पे क्या है, स्टीम का इनलेट यहाँ से हो रहा है और एयर का एक्सट्रैक्शन यहाँ से हो रहा है। ठीक है, अब ये आपको समझ में आ गया होगा। ये आप और देख सकते हैं यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं किस तरह से एनिमेशन के थ्रू आप पूरा समझ सकते हैं। ये बेसिकली पैरेलल फ्लो है, उसका एनिमेशन है। आप देख सकते हैं ये कूलिंग वाटर है, यहाँ से कूलिंग वाटर है, ठीक है, ये स्टीम है, ये दोनों की यहाँ पे मिक्सिंग हो रही है, वाटर स्प्रे हो रहा है, ये परफोरेटेड ट्रेज होते हैं जो कि वाटर को ड्रॉपलेट की फॉर्म में चेंज कर देते हैं, और यहाँ पे एयर पंप लगा हुआ है। और ये जो कंडेंसेट है, ये कंडेंसेट आपका हॉट वेल और हॉट वेल से आप बॉयलर की तरफ भेज देते हैं, है ना। और जो भी ओवरफ्लो होता है उसको यहाँ पे जो आपका कूलिंग वाटर वाले में, ठीक है। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद हम आगे चलते हैं। दूसरा है आपका जो नेक्स्ट वाला बचा हुआ है, ये आपके लो प्रेशर वाले में हो गया। हाई प्रेशर वाले में आपका जो Barometric Jet condenser है उसको बोलते हैं। यहाँ पे एक स्पेशल बात ये है कि यहाँ पे एक बहुत लंबा पाइप लगाते हैं, है ना। ये लंबा पाइप की जो लेंथ है वो बेसिकली एटमॉस्फेरिक प्रेशर के करस्पॉन्डिंग होती है in terms of water column. यदि एटमॉस्फेरिक प्रेशर की हम बात करें वाटर कॉलम के टर्म्स में, तो इसकी वैल्यू होती है 10.36 मीटर। तो इसकी जो लंबाई है पाइप की, ये भी करीब, ये भी करीब 10.36 मीटर होता है। बाकी चीज़ें आप देखेंगे यहाँ पे, तो इसमें आप देखिए ये कूलिंग पॉन्ड है, इस कूलिंग पॉन्ड से यहाँ पे पंप लगा होता है। उसमें क्या हो रहा था, साइफन एक्शन से जो वाटर है वो ऑटोमेटिक ऊपर जा रहा था, लेकिन यहाँ पे चूँकि ये लंबा पाइप लगा हुआ है, इसके लिए आपको यहाँ पे पंप लगाना पड़ रहा है। इस पंप के थ्रू ये वाटर यहाँ जा रहा है और यहाँ से स्टीम आ रही है। आप इसमें भी देखो स्टीम यहाँ से आ रहा है, नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा थोड़ा, और ये वाटर है, वाटर ऊपर से नीचे की तरफ। तो ये भी एक तरह का काउंटर फ्लो हीट एक्सचेंजर ही है, है ना। इसमें भी काउंटर फ्लो का सिस्टम है। फिर यहाँ से दोनों की मिक्सिंग हुई, फिर परफोरेटेड प्लेट्स लगी रहती हैं, वेपल प्लेट्स लगी रहती हैं, उसके थ्रू फिर ये नीचे यहाँ पे आके हॉट वेल में आ जाएगा। और हॉट वेल से फिर आप कहाँ पे भेज देंगे इसको, हॉट वेल से कुछ पार्ट आप यहाँ पे कूलिंग पॉन्ड में भेज देते हैं और कुछ पार्ट आप कहाँ भेज देंगे, जो पंप है पंप के थ्रू बॉयलर में दोबारा से भेज देते हैं, ठीक है। तो ये हाई प्रेशर के अंदर आता है और ये एयर का पंप लगा हुआ है, जो कि इसमें जो भी एयर होगी उस एयर को रिमूव करने का कंटिन्यूसली काम करेगा। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.